हाँ रही दोस्तों बात की ऑफलाइन की, तो ऑफलाइन में जो भी सिस्टम मैंने देख रहा हूँ बता रहे हैं यार वहाँ पे बहुत ज़्यादा चार्जेस लिया जा रहा है, तो वो चार्जेस कैसे लिया जा रहा है मैं आपको बता देना चाहता हूँ। दोस्तों अगर आप bajaj finserv emi card लेना चाहते हैं या आप ले चुके हैं या आप पहली बार लेकर यूज करने वाले हैं और आपने अभी तक यूज नहीं किया है, आपको बहुत सारे डाउट्स हो रहे हैं, तो इस वीडियो को जरूर एंड तक देखिएगा। दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट जानकारी यहाँ पर मैं शेयर करने वाला हूँ। दोस्तों आपको बता देना चाहता हूँ, मेरे पास दो चार दिन से बहुत ज़्यादा कमेंट आ रहा है। जैसा कि मैं आपको कमेंट बारे में बता देना चाहता हूँ, कमेंट ये आ रहा है कि अगर जब मैं किसी प्रोडक्ट को बाय करना है तो मेरे अकाउंट में कितना बैलेंस होना चाहिए, मेरे को down payment कितनी करनी पड़ेगी, मेरी फ़र्स्ट EMI अभी देनी है कब देनी है, कितनी पे करनी पड़ेगी, डिलीवरी टाइम मुझे कितना पैसे पे करने पड़ेंगे, इस तरह के बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आ रहे हैं। मैं ये वीडियो सिर्फ इसीलिए बना रहा हूँ क्योंकि क्वेश्चन में बार बार आ रहे हैं। अगर मैं किसी एक को रिप्लाई दे दूंगा, दो को दे दूंगा, लेकिन मैं जानता हूँ कि यार इस तरह के क्वेश्चन बहुत लोगों के माइंड में आ सकता है, इसलिए मैं सिर्फ वीडियो बना रहा हूँ। दोस्तों आपको बता देना चाहता हूँ कि ऑलरेडी bajaj finserv ऊपर मैंने बहुत ज़्यादा वीडियो बनाई है, सब ज़्यादा मेरे चैनल पर bajaj finserv ऊपर वीडियो, क्योंकि मैं जितने क्वेश्चन आते थे मैं देखता था ज़्यादा क्वेश्चन बार बार हो रहे हैं रिपीट, तो उसके ऊपर उसके आधार पर मैं वीडियो बनाता चला गया ताकि किसी को कोई भी डाउट ना रहे। और काफ़ी चीज़ें मैंने बिल्कुल लाइव प्रूफ के साथ दिखाई है, समझाई है, बताई हुई है और अप्लाई करके भी दिखाया हुआ है, यूज करने के तरीके बताए हुए हैं, एनओसी के बारे में सब कुछ बताया हुआ है। डिस्क्रिप्शन में सारा वीडियो का लिंक मिल जाएगा, जरूरत पड़े तो आप उनको भी जाके वॉच कर लीजिएगा। यहाँ वीडियो बहुत छोटी सी रखने वाले हैं। सबसे पहली बात आपको एक डाउट एक क्लियर करने वाला हूँ मैं। आप लोग ये सोचते हो कि जब मैं कोई भी आइटम को ऑर्डर कर रहा हूँ, ठीक है, चाहे वो फ्लिपकार्ट से या अमेजोन कहीं से भी ऑर्डर कर रहा हूँ, तो मेरे अकाउंट में कितना बैलेंस होना चाहिए, मेरे अकाउंट में पैसा होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए। सो दोस्तों सबसे पहली बात आपको ये बता देना चाहता हूँ मैं, अगर आप अपने कार्ड से EMI card का यूज करते हुए कोई भी आइटम बाय कर रहे हैं, ठीक है, कोई भी आइटम बाय कर रहे हैं, आपका जो सेविंग अकाउंट है यानी कि जो आपने अकाउंट उससे लिंक किया हुआ अपने EMI card के साथ, उस बैंक अकाउंट में आपका एक रुपया भी नहीं है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। बस आपके EMI card में लिमिट यानी कि बैलेंस होना चाहिए आपके EMI card में, लेकिन आपको बैंक अकाउंट से कोई लेना देना नहीं। जब आप ऑर्डर कर रहे हैं एक रुपया भी नहीं है तो कोई मतलब ही नहीं है उस समय, ठीक, कोई दिक्कत नहीं है, आप आराम से ऑर्डर कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैंने इस महीने में ऑर्डर किया, अगले महीने में जाके मुझे उसके इंस्टॉलमेंट पे करनी पड़ेगी, ठीक है। हालांकि इसका पे करने के लिए आपको दो महीने का एक्स्ट्रा टाइम और भी मिल सकता है, यानी कि और भी फालतू टाइम मिल जाएगा, मैंने ऑलरेडी पिछली वीडियो में बताया हुआ है कैसे मिलेगा। अभी इस महीने में आपको समझने में समझ लीजिए कि आपको ऑर्डर करते समय एक रुपया भी नहीं लगेगा। आज आप ऑर्डर करेंगे, आपके पास आइटम डिलीवर हो जाएगा, आप अच्छे से एक महीने तक यूज कर रहे हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। एक महीने के बाद जाके आप उसकी सिर्फ फ़र्स्ट EMI पे करेंगे। फ़र्स्ट EMI एग्जाम्पल के साथ बताना चाहूँगा, जैसे कि मान लेते हैं हम दस हज़ार रुपये कोई आइटम का हम बाय कर रहे हैं, कोई प्रोडक्ट बाय कर रहे हैं, ठीक है, दस हज़ार रुपये का है वो, दस हज़ार में मैंने EMI करवाई पाँच महीने की, ठीक है। अब जब मैंने पाँच महीने की EMI करवाई तो पहली EMI कितने की बनेगी, दो हज़ार रुपये की, तो मुझे दो हज़ार रुपये ही पे करने हैं, वो भी नेक्स्ट मंथ में। इस महीने में अभी मैं ऑर्डर कर रहा हूँ, मेरे अकाउंट में एक रुपये होने की जरूरत नहीं है और ना अभी मेरे को down payment देने की जरूरत है, कुछ भी ऑनलाइन तो कुछ भी नहीं करना आपको, ठीक है। बस जितने का आइटम होगा, जितने महीने का आपको EMI का ऑप्शन दिया जा रहा है, तीन महीने के छः महीने जो भी दिया जा रहा होगा, बस आपको फ़र्स्ट EMI पे करनी है, वो भी नेक्स्ट मंथ में, First EMI next month में, वो भी आपके बैंक अकाउंट में तब पैसे को होना जरूरी है। मान लीजिए आपका दो तारीख को पेमेंट वहाँ से कटनी है, तो आप मान लीजिए कि दो तारीख से पहले यानी कि एक दो दिन पहले ही आपके अकाउंट में बैलेंस का होना जरूरी है। बस इतना ही फंडा है और कुछ भी नहीं है। ना आपको वहाँ पे down payment देने की ज़रूरत है, ना ही आपको अपने बैंक अकाउंट में पहले से पैसे रखने की ज़रूरत है। ये बात आप बिल्कुल ध्यान से देख लीजिए, समझ लीजिए, ठीक है। यहाँ पर आपको कोई पंगा नहीं है। आ रही दोस्तों बात की ऑफलाइन की, तो ऑफलाइन में जो भी सिस्टम मैंने देख रहा हूँ, काफ़ी लोग कमेंट करके बता रहे हैं, हालांकि मैंने ऑफलाइन कुछ परचेस भी नहीं किया है, काफ़ी टाइम पहले मैंने एक बार परचेस किया हुआ था, लेकिन अभी मैं देख रहा हूँ कुछ लोग बता रहे हैं यार वहाँ पर बहुत ज़्यादा चार्जेस लिया जा रहा है। तो वो चार्जेस कैसे लिया जा रहा है मैं आपको बता देना चाहता हूँ। उसमें सीन क्या बनता है, मान लेते हैं कि दस हज़ार रुपये में एक फ़ोन खरीद रहा हूँ एग्जाम्पल के साथ। अब दस हज़ार रुपये जब मैंने फ़ोन खरीदा तो वहाँ पर कम से कम मेरे से चार हज़ार रुपये down payment ले लिया जाएगा, ठीक है। पहली बात दस हज़ार रुपये फ़ोन में चार हज़ार रुपये down payment ले लिया जाएगा, बचते हैं छः हज़ार रुपये। छः हज़ार रुपये की जो EMI बनेगी वो मेरे हिसाब से बना दी जाएगी, तीन महीने की, छः महीने, नौ महीने की। जबकि ऑनलाइन में ऐसा नहीं हो सकता कि आप अपनी मर्जी से EMI को सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर तीन के छः का दिया तो तीन या छः का ही ऑप्शन ले सकते हैं, नौ का नहीं ले पाएंगे आप, ठीक है। अगर तीन का ऑप्शन दिया हुआ है, छः का नहीं दिया तो आप छः का ऑप्शन सेलेक्ट ही नहीं कर पाएंगे, आपको ऑप्शन नहीं दिया जाएगा, मतलब तीन को ही लेना पड़ेगा, यानी कि आपको जो प्रोवाइड किया तो वहाँ पे वही होगा। लेकिन ऑफलाइन में आपको ऑप्शन दिया जाता है कि आप तीन महीने की करवाना चाहते हैं, छः महीने करवाना चाहते हैं या नौ महीने करवाना चाहते हैं। लेकिन यहाँ पर आपको फाइल, फाइल चार्जेस के नाम पे, इस तरीके डिस्ट्रीब्यूटर के नाम पे आपसे कम से कम पाँच सात सौ रुपये, आठ सौ रुपये, हज़ार रुपये तक एक्स्ट्रा ले लिया जाता है। ये बात ऑफलाइन में ज़्यादा है। जबकि हालांकि नो कॉस्ट EMI अगर दिया जाता है, अगर आप स्टोर पता करते हैं तो वहाँ पे चार्जेस नहीं लेना चाहिए, प्रोसेसिंग फ़ीस वगैरह होनी चाहिए। लेकिन यहाँ पे फाइल, फाइल चार्जेस वगैरह वगैरह करके कम से कम हज़ार पंद्रह सौ रुपये एक्स्ट्रा और ले लिया जाता है, ये पक्की बात है, ठीक है। लेकिन हाँ, यहाँ पे EMI का ऑप्शन आपको ज़्यादा मिल जाता है कि पता लगेगा आपको छः, छः का आप मतलब छः महीने की EMI करवा सकते हैं, लेकिन ऑनलाइन में आप ऐसा नहीं कर सकते हैं। दोस्तों एक कमेंट कर जरूर बताइएगा, क्या आपके साथ ऐसा कोई सीन बना ऑफलाइन में जाकर कि आप गए दुकान से कोई आइटम खरीदा और आपसे वहाँ पे एक्स्ट्रा चार्ज लिया गया हो, फाइल चार्जेस के नाम पे या डिस्ट्रीब्यूटर के नाम पे, इस तरीके से आपसे कितना फालतू लिया गया, प्लीज़ ये भी कमेंट कर बताइएगा ताकि हमें तो पता चल सके कि आप लोगों से कितना कहाँ कहाँ पे किस तरीके से फालतू पैसा लिया जा रहा है। प्लीज़ कमेंट कर जरूर बताइएगा। अगर ये जानकारी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। अभी और भी कोई डाउट लगता है, और भी कुछ जानना, और भी कोई क्वेरीज रह जाती है तो डिस्क्रिप्शन दिए गए लिंक पर क्लिक करके आप सभी वीडियो को देख सकते हैं। पूरी पूरी प्ले लिस्ट है जहाँ पर आपको बहुत सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। सो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिएगा, ध्यान रखिएगा, एक लाइक कर दीजिए, चैनल को भी Subscribe कर दीजिए।